हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि मैं दो तीन दिन पहले ही एक वीडियो बनाया था और उसके दो तीन दिन पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे UP Polytechnic Lecturer के जो कैंडिडेट्स हैं उनके ज्वाइनिंग से रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। और आप देख सकते हैं कि आज से लगभग पाँच दिन पहले ये जो वीडियो है अच्छी खबर करके, इसमें आप देखेंगे कि पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि अच्छी खबर, और इस वीक तक जो है नवंबर के फर्स्ट वीक तक ज्वाइनिंग लेटर सभी को मिलना शुरू हो जाने की उम्मीद है। और वो मिलने लगा मिलने लगा तो मैंने धमाकेदार खबर करके एक और वीडियो बनाया था जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसमें मैंने आप लोग के साथ शेयर किया था कि न्यू जो ज्वाइनिंग लेटर है वो आने शुरू हो गए हैं और वर्कशॉप सुपरिटेंडेंट के कैंडिडेट्स को लेटर मिलना शुरू भी हो गया है। दोस्तों, बड़ी अच्छी बात यह है कि प्राविधिक शिक्षा विभाग की तरफ से जोर शोर से काम अभी शुरू कर दिया गया है। दिवाली के बाद से ज्वाइनिंग लेटर इशू भी कर दिया गया पच्चीस अक्टूबर की डेट में, और केवल एक दो ब्रांच के, के लिए नहीं, कम से कम पाँच छः ब्रांचेज के लिए वो ज्वाइनिंग लेटर इशू की गई है। और अभी तक जितने सारे ब्रांच के लिए, मतलब ज़्यादा ही है, पाँच छः हमारे हाथ में लगे हुए, तो जितने ब्रांचेज के लिए इशू हुआ है, जो लेटर प्राप्त हो गए हैं किन्हीं न किन्हीं कैंडिडेट्स को, उसका उससे रिलेटेड ये वीडियो लेके मैं आप लोग के सामने हाजिर हूँ। और साथ ही साथ में इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि मैं कमेंट बॉक्स में अपने देख पा रहा हूँ कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि जो provisional कैंडिडेट है उनकी ज्वाइनिंग क्या साथ में आएगी या बाद में आएगी, तो उससे रिलेटेड भी जो आंसर है वो हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अनुरोध है कि अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, शायद आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर इसमें मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं नियुक्ति पत्र, और ये नियुक्ति पत्र जो है, ये नियुक्ति पत्र है उत्तर प्रदेश में प्रवक्ता Civil अभियंत्रण के लिए। और Civil अभियंत्रण में ये नियुक्ति पत्र आया है जिसमें कि बारह कैंडिडेट के लिए नियुक्ति पत्र आया आउट ऑफ सेवनटीन। सेवनटीन में से ट्वेल्व कैंडिडेट को नियुक्ति पत्र जारी कर दिया गया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो नियुक्ति पत्र है किनको किनको आया है ये आप सभी लोग को पता होगा, इसलिए मैं ज़्यादा देर तक सबके नाम नहीं बोलने वाला। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पे, और आप ये देख लीजिए कि सारे जो ट्वेल्व कैंडिडेट्स हैं उनका नाम ये भी आप यहाँ से देख सकते हो। नेक्स्ट अगर ब्रांच की हम बात करें तो नेक्स्ट ब्रांच यहाँ पे फिर से आप देखिए प्रवक्ता यांत्रिक अभियंत्रण, ये जो है Mechanical ब्रांच के लिए है। Mechanical के लिए हो सकता है आपके स्क्रीन पे कट जाए, लेकिन यांत्रिक अभियंत्रण मैं बोल दे रहा हूँ। और इसमें भी जो है बीस पदों में से सीधी भर्ती के द्वारा कितने लोगों का आया, टेन, दस लोगों का आया है। तो आप यहाँ का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप देख लीजिए पूरे बीस में से दस लोगों का इसमें भी आ चुका है, जो नियुक्ति पत्र है वो जारी कर दिया गया है। तो सबसे पहला तो था Civil इंजीनियरिंग, दूसरे नंबर पे हमने देख लिया यांत्रिक अभियंत्रण यानी Mechanical इंजीनियरिंग का आ गया। तीसरे नंबर पे अगर हम आगे बढ़ें तो पच्चीस अक्टूबर की डेट में जो लेटर नंबर है 1625। अच्छा, ये देखते रहिए, Civil के लिए जो लेटर नंबर है आप यहाँ देख सकते हैं 1623 है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और लेटर नंबर की बात करें तो जो Mechanical इंजीनियरिंग के लिए था वो लेटर नंबर 1624 है। और आगे आते हैं तो 1625 पे आप देखेंगे कि 1625 वाला जो मेडिकल लेटर है वो है विद्युत अभियंत्रण के लिए, यानी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट्स के लिए है। और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट्स में आप देखेंगे 18 पदों पर सीधी भर्ती के द्वारा, तो इसमें 18 में से 9 लोगों के लिए जो है जारी कर दिया गया नियुक्ति पत्र, बाकी लोग अभी बचे हुए हैं। नेक्स्ट अगर हम आगे की तरफ आएँ तो 1629 है हमारे पास, यानी बीच के जो लेटर नंबर है उसमें भी हो सकता है 26, 27, 28 पे भी किसी न किसी ब्रांच का आया ही होगा। तो 1629 नंबर पे आप देखिए, 1629 नंबर पे है कर्मशाला अधीक्षक, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। हम हमने एक वीडियो जो धमाकेदार खबर वाली है उसमें इसको डिटेल में डिस्कस किए हुए। तो ये है, इसमें, इसमें अच्छी बात यह है कि 14 कैंडिडेट थे और सभी 14 के लिए वो आया हुआ है, ज्वाइनिंग लेटर आया है। और ये लोग एक दो हज़ार चौदह पंद्रह के कैंडिडेट थे, चार दो हज़ार चौदह पंद्रह के नहीं। लेकिन जो चार दो हज़ार चौदह पंद्रह वाले कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग आई है हर एक ब्रांच में, चाहे Civil हो, चाहे Mechanical हो, चाहे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो, चाहे नीचे हम देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग हो, सब में सारे कैंडिडेट्स का नहीं आया है, कुछ कुछ कैंडिडेट्स का आया है। हम वो भी देखेंगे कि जिनका नहीं आया है वो क्यों नहीं आया होगा और जिनका आया है उनका क्यों आ गया, और नहीं आया है तो उनको क्या करना है। आगे की बात करिए तो नेक्स्ट देखिए 1631, 29 के बाद 30 नंबर हमारे पास नहीं है, 25 अक्टूबर का ही लेटर है 1631 नंबर। और ये लेटर है इलेक्ट्रॉनिक्स अभियंत्रण 2014-15 के 21 पदों पर से, इसमें केवल 2 लोगों का आया है। और इसके अलावा एक लेटर जो मेरे पास अभी नहीं है लेकिन मैं आपको बता पाऊंगा कि चार दो हज़ार चौदह पंद्रह, चार दो हज़ार चौदह पंद्रह में भी कर्मशाला अधीक्षक के कुछ पोस्ट थी, उसमें भी 5 पोस्ट थी, उसमें से भी एक लोग को ज्वाइनिंग लेटर जारी कर दिया गया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई जिनको भी नियुक्ति पत्र जारी कर दिया गया है। उम्मीद करता हूं कि अगर आपका नाम नियुक्ति पत्र में है तो आपको वो लेटर मिल चुका होगा ऑलरेडी, इसलिए मैं हर एक ब्रांच के लेटर्स को पढ़ नहीं रहा कि किन किन कैंडिडेट्स को मिला होगा। लेकिन ये ब्रांच जो सबसे पहले मैं बता दूं, Civil, इलेक्ट्रिकल, Mechanical, इलेक्ट्रॉनिक्स, कर्मशाला अधीक्षक एक दो हज़ार चौदह पंद्रह और साथ ही साथ में चार दो हज़ार चौदह पंद्रह को नियुक्ति पत्र जारी कर दिया गया है। अब इसमें बात ये उठ रही है कि कुछ कुछ कैंडिडेट्स को जारी किया गया, कुछ कैंडिडेट्स को जारी नहीं किया गया। तो इसमें यही एक सिंपल सी बात है कि उन सारे कैंडिडेट्स को जारी, जारी नहीं किया गया जिनका पुलिस वेरिफिकेशन उस टाइम तक कंप्लीट नहीं हुआ था, ये लेटर प्रिपेयर करने तक पुलिस वेरिफिकेशन की रिपोर्ट शासन तक नहीं पहुंची थी। तो इसलिए दोस्तों, अगर आप जल्दी से जल्दी अपनी ज्वाइनिंग कराना चाहते हैं तो सभी लोग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट से, डीएम कार्यालय से, चाहे एसपी कार्यालय से जाके आप फीडबैक लेते रहिए, उसको थोड़ा देखिए, बात करिए कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन कहाँ पे रुका हुआ है। अगर वो कहीं पे रुका हुआ है तो किसी भी प्रकार से उसको भिजवाइए मंत्रालय के पास। जितनी जल्दी आपका पुलिस वेरिफिकेशन मंत्रालय के पास पहुंचेगा उतनी जल्दी 2014-15 के कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग आएगी। अब बात करते हैं 2021 के कैंडिडेट्स की। तो 2021 के कैंडिडेट्स ये ध्यान रखें कि उनकी भी ज्वाइनिंग इसी कारण से मुझे लगता है उनके लिए तो पुलिस वेरिफिकेशन मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि उनके उनके लिए प्रपत्र वन, प्रपत्र टू भरा लिया गया है, तो उनकी ज्वाइनिंग में ज़्यादा डिले नहीं होने वाला है। लेकिन डिले इस कारण से हो जाएगा कि अगर 2014-15 के कैंडिडेट्स जल्दी से पुलिस वेरिफिकेशन नहीं कराते तो 2014-15 वाले सारे कैंडिडेट से मेरा अनुरोध है कि भैया आप अपने अपने डिस्ट्रिक्ट पे जाइए, चाहे एसपी कार्यालय से पता करिए, चाहे डीएम कार्यालय से पता करिए, डीएम ऑफिस से पता करिए और पता करिए कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन की रिपोर्ट कहाँ पे अटकी हुई है और उसे जल्द से जल्द पास करा के भिजवाइए उसको मंत्रालय के पास। जैसे ही मंत्रालय को पहुंचेगा आपकी तो ज्वाइनिंग आएगी आएगी, साथ में साथ आपके जूनियर्स जो 2021 के होंगे या आपके बाद के जो कैंडिडेट 2021 के कैंडिडेट्स हैं उनके तक ये लेटर पहुंचेगा और मतलब उनकी भी ज्वाइनिंग के लिए रास्ते खुलेंगे। साथ ही साथ में दोस्तों कुछ लोगों का ये क्वेश्चन है कि provisional कैंडिडेट की ज्वाइनिंग कब आएगी। मेरे मित्रों मैं आपको बताना चाहूँगा कि provisional कैंडिडेट की जो provisional जिनका सिलेक्शन हुआ है, ऐसा नहीं है कि उनको अब बाद में ही ज्वाइनिंग लेटर इशू किया जाएगा। अगर आपकी नियुक्ति provisional या औपबंधिक हुई थी तो ऑब्वियसली आपके कोई डॉक्यूमेंट अधूरे रह गए होंगे। वो डॉक्यूमेंट अगर आप सही टाइम पे सबमिट कर दिए हैं सारा कुछ, पुलिस वेरिफिकेशन उसके बाद आप लोग का सभी साथ में हो गया है, तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं इन सब रिजल्ट्स में भी जिनका रिजल्ट के टाइम में provisional provisional वो सेलेक्ट प्रोविजनली सेलेक्ट हुए थे, लेकिन अभी उनका जो है रिजल्ट अनाउंस हो गया, मतलब ज्वाइनिंग लेटर जारी कर दिया गया, क्योंकि उन्होंने डॉक्यूमेंट जल्दी ही सबमिट कर दिया था और पुलिस वेरिफिकेशन का भी उनका जल्दी हो गया। तो आप समझ लीजिए अगर आपका provisional है और आपने डॉक्यूमेंट बहुत जल्दी से सबमिट कर दिया तो आपको चिंता चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने डॉक्यूमेंट काफ़ी देर में सबमिट किया होगा तो ऑब्वियसली आपका जो है सेकेंड लिस्ट या वो कुछ कुछ टाइम बाद ही आएगा। हाँ आएगा, इसमें तो कोई दोरा नहीं, लेकिन हो सकता है थोड़ा टाइम लगे। लेकिन provisional एक बार आपने केवल औपबंधिक सेलेक्ट थे इस कारण से आपका बाद में आएगा, ये बात सही नहीं है। इसमें बहुत सारे इसमें मैं ऐसे कैंडिडेट्स हैं, अगर आप रिजल्ट से मैच कराइए और नियुक्ति पत्र को मैच कराइए तो जो औपबंधिक थे उनका आया है ज्वाइनिंग लेटर, और जो सीओ प्योर मतलब सही से सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करके सेलेक्टेड हुए थे उनका नहीं आया क्योंकि उनका पीवी अभी तक नहीं हुआ है। तो दोस्तों यही बात आप लोग के साथ मुझे शेयर करनी थी। मैक्सिमम चीज़ें मैं जानता हूँ आप सभी लोग जानते हैं, लेकिन चूंकि मेरे चैनल पे इतने सारे व्यूवर्स हैं, अगर दो चार दस लोगों को भी ये बात नहीं पता रही होगी, उनके लिए भी ये पता होगा तो मेरे मेरा ये वीडियो बनाना सफल होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। और एक जाते जाते एक रिक्वेस्ट ये भी है कि अपने डीएम कार्यालय पे जाके, अपने डिस्ट्रिक्ट के एसपी कार्यालय या डीएम कार्यालय से जाके पता करिए कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन का लेटर आगे फॉरवर्ड कर दिया गया कि नहीं। नहीं किया गया तो उसको कुछ भी उपाय करके, बातचीत करके, रिक्वेस्ट करके फॉरवर्ड कराइए। Thank you very much for watching this video.